स्मार्ट सिटी बोलने से हम क्या सोचते हैं? बेटर कनिक्टिवीटी, हाइटिक बिल्डिंग्स, अच्छी सडके, मेट्रो, उनिवर्सिटीज, पार्क्स, हॉस्पिटल्स, एरपोर्स, सब मिला के एक प्लैन्ट सिटी. तो आज हम ऐसी एक स्मार्ट सिटी का प्रोग्रेस देखेंगे, which will be one of the most advanced स्मार्ट सिटी in the world. जी हाँ, आपने सही सोचा, हम बात कर रहे हैं धोलेरा स्मार्ट सिटी के बारे में, जो डेले मुंबई इंडिस्टिल कॉरिडोर का एक हिस्सा है. तो चलिए देखते हैं कितना काम हो चुका है इंडिया की दबए स्मार्ट सिटी प्रोगेक्ट में. बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, तो क्रिप्या चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आपके लिए इंडिया के इंफरस्ट्रेक्टर रिलेटेड ऐसे ही वीडियोस लाते रहते हैं. इंडिया की सबसे बड़ी स्मार्ट सिटी प्रोगेक्ट है, ये धोलेडा स्मार्ट सिटी. वेल, पहले जान लेते हैं, क्यों इस स्मार्ट सिटी प्रोगेक्ट को डेवलोप किया जा रहा है? गुजराट की मोश्ट पॉपॉलेट सिटी एमदाबाद दिन बर दिन ओवर काउड़ेड हो रहा है. इस्पेसिले इन टरम्स ओव रैपीड ग्रोथ, एमदाबाद की वर्टर रिसोर्सेस एफेक्ट हो रहा है. और एस पर डेटा, एमदाबाद की 82.5 लैक पॉपॉलेशन को जितने पानी चाहिए, उससे करीब 70% कम पानी में चल रहा है ये शहर. और 2025 तक एमदाबाद एक ओवर क्राउड़ेड सिटी में बदल जाएगा. तो एनी सब फैक्ट्स को देखते हुए, गुजराट के एमदाबाद सिटी से करीब 110 किलोमेटर दूर कोस्टल एरिया के धोलेड़ा में बनाया जा रहा है ये स्मार्ट सिटी. और स्टेट और सेंटर दोनों सरकार मिलके ये प्रोजेक्ट को बना रही है. ये स्मार्ट सिटी करीब 920 स्कॉयर किलोमेटर पे बनने वाला है और इस प्रोजेक्ट के कॉस्ट है करीब 1 लाग क्रोर रुपीज. वेले इस प्रोजेक्ट के कुछ की फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे बनने वाला है वर्ल्ट क्लस एरपोर्ट, हाइज स्पीड रेल लिंक, मल्टी मोडल ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टेम, इंटेलिजेन ट्राफिक मेनेजमेंट सिस्टेम, स्मार्ट ग्रीट, सस्टेने प्लान को कुछ फेजेस में एग्जिक्यूट किया जा रहा है, जैसे कि फेज वन में आता है 22 स्क्वार किलोमेटर एरिया का डेवलोप्मेंट, इसका कंप्विशन टारगेट है 2023, फेज तू में आता है टाउन 3 और टाउन 4 का डेवलोप्मेंट, जो है करीब 66.6 स्क्वार किलोमेटर और 60 स्क्वार किलोमेटर और फेज 3 में आता है टाउन 5 और 6 का डिबलापमेंट इसका एरिया होगा एप्रॉक्स 74.75 स्क्वार किलोमेटर और 67.63 स्क्वार किलोमेटर IC phases में इस project को complete किया जाएगा और इस complete smart city project का deadline रखा गया है approach 2042 इस smart city में वो हर तरीके की सुविधा होगी जो यहाँ पे रहने वाले लोगों की हर जरूरत को eco-friendly तरीके से पूरा करेगा मतलब यहाँ पे रहने वाले लोगों को अपने काम के लिए एमदाबाद या फिर कुछराट की capital गांधी नगर तक जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा and this will attract new industries and investors here जो नए-नए employment opportunities का जरिया बनेगा so इस project का सुरुआत हुआ था 2009 में तो अब देख लेते हैं इन 13 सालों में यहां कितना progress हुआ है well overall maximum areas में road complete हो चुका है and अभी mainly water reservoir का काम चल रहा है and also कुछ-कुछ parks वगेरा भी बन चुका है जहां आप visit कर सकते हैं and इस area का design कुछ सवरमती front की तरह ही बनाया गया है so आप आगे का ये वीडियो देखिए तो आपको overall progress का एक idea हो जाएगा हुआ है झाल झाल जब ये प्रोजेक्ट कुलिट हो जाएगा, तो आपके कहा रहा है इस पोजेट को लेकर कॉमेंट करके जरूर बताए बाकी वीडियो अगर अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में देखने के लिए धन्यवाद